आपकी सहनशीलता दिन ब दिन कम क्यों हो रही है? छोटी छोटी स्थितियां उत्पन्न होती हैं, छोटे से छोटे परिवर्तन और बदलाव आते हैं और आपकी सहन शक्ति टूट जाती है। गर्मी, ठंड, कीड़े मकोड़े, ये वो, जनता के साथ ज्यादा, जनता भी क्यों कहूँ, लोग लोग भी क्यों कहूँ, परिवार और दोस्त, आपके करीबी और प्रियजनों का व्यवहार, कार्य, शब्द, राय। अगर कोई आपके बारे में थोड़ी सी राय बना लेता है तो आपका पेंडुलम जो है झूलने लगता है। सही कहा? तो छोटी छोटी चीजों में हम परेशान या विचलित हो जाते हैं। इसका कारण यह है कि हमारे पास सहन शक्ति की कमी है और हमारा सबसे बड़ा तर्क होता है, इसमें मेरी गलती क्या है। मतलब आप महसूस नहीं कर रहे हैं कि आपकी सहन शक्ति टूट रही है और अब आप इस बात पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं कि कौन सही है और कौन गलत है, या इनमें से मैं कहाँ गलत हूँ।
लेकिन चंडकौशिक के मामले में भगवान महावीर कहाँ गलत थे?
और जब चरवाहे ने कील ठोकी तब वो कहाँ गलत था, वह कहाँ गलत थे? उनमें जबरदस्त सहन शक्ति थी, इसलिए वह यह नहीं जानना चाहते थे कि कौन सही है और कौन गलत। जो कुछ भी हो रहा है उसमें मुझे रहना है, आपकी भाषा में कूल, मुझे शांत रहना है, क्योंकि अभी कुछ नहीं किया, कभी तो किया होगा ना। सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके तर्क की पूरी शक्ति इस बात से आती है कि मैंने कुछ गलत नहीं किया है, अभी नहीं किया है। लेकिन वीतराग भगवान के कर्म विज्ञान को सीखना और ज्ञानियों द्वारा समझना, जैसे कि परम कृपालु देव श्रीमद् राजचंद्र जी और कई अन्य ज्ञानियों, तो हमारी पूरी ताकत सिर्फ अपना बचाव करने में, खुद को ही सही ठहराने में, दूसरे व्यक्ति को गलत साबित करने में चली जाती है। लेकिन इससे मदद नहीं मिलती। यह केवल आपकी आत्मा को कमजोर बनाता है, शक्ति कम हो जाती है और आपके उदय से लड़ने के लिए, या कहे कि आपके मुंह से लड़ने के लिए आपको इतना उत्साही और शक्तिशाली होना होगा कि कर्म विज्ञान को समझने के बाद आप कैसे कह सकते हैं कि मैंने कोई गलती नहीं की है, तो वह मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों कर रहा है? आप कभी ऐसा कैसे कह सकते हैं? इसका मतलब यह है कि आप कर्म दर्शन, कर्म विज्ञान, आध्यात्मिक विज्ञान को नहीं समझ पाए हैं, आध्यात्मिक तर्क को नहीं समझ पाए हैं। सही कहा? तो अभी नहीं किया यह आपको शक्तिशाली नहीं बनाता। कभी तो किया होगा, तो अभी शांत रहना है, यह आपको शक्तिशाली बनाता है।